हेलो दोस्तों, आपका हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए बीए फ़र्स्ट ईयर जो संबंधित है एस डी एस यू यानी कि श्रीदेव सुमन उत्तराखंड यूनिवर्सिटी से जो बीए फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, उनका हिंदी का पेपर हुआ था एक तारीख में, तो उसका ये सोल्यूशन है। प्रश्न पत्र का नाम था हिंदी भाषा एवं साहित्य। पेपर आया था ये सौ नंबर का, मैक्सिमम इसमें जो सौ नंबर थे और अधिकतम भी सौ नंबर थे। डेढ़ घंटे का पेपर था और क्वेश्चंस किए थे इसमें। चलिए डिटेल चेक करते हैं पूरे अच्छे से। बहुविकल्पीय प्रश्न थे सभी के बच्चों के लिए। इसमें प्रत्येक प्रश्न के लिए अंक समान निर्धारित किए गए थे। गलत गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटा गया था। दूसरा, इसमें जानकारी दी गई कि A B C D option थे, इनमें से किसी एक को चुनकर उन्हें जो है ओ एम आर सीट पर भरना था। साथ में जो है पेपर जो था ये फिफ्टी फिफ्टी जो है क्वेश्चंस थे इसमें। फिफ्टी क्वेश्चंस जो थे पूरे सौ नंबर के थे। कहने का मतलब है कि जो फिफ्टी क्वेश्चंस थे तो एक क्वेश्चन इसमें दो नंबर का था। तो इस प्रकार से पचास क्वेश्चन हुए तो पचास क्वेश्चंस के दो नंबर के अकॉर्डिंग हो गए आपके सौ नंबर। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पेपर मैच कर लीजिए। जितने भी स्टूडेंट ने एस डी एस यू के स्टूडेंट ने पेपर ये दिया है बी ए फ़र्स्ट ईयर हिंदी का, तो देख लीजिए रिजल्ट आने से पहले ही कि आपके हिंदी में कितने नंबर आ रहे हैं। हिंदी मिरर से आपकी तैयारी भी बहुत अच्छे से कराई गई थी। जिन्होंने अच्छे से वीडियोस देखी हैं उनका पेपर अच्छा गया ही होगा और उनके नंबर भी डेफिनेटली अच्छे ही आएँगे। चलिए चेक करते हैं। प्रश्न का सीधा सीधा मैं आंसर आपको बताऊंगी, तो इससे क्या होगा, आप फटाफट अपने आंसर चेक कर सकते हैं और आपका जो एक एक्साइटमेंट है, आपका ये जो कि हमारे नंबर कितने होंगे वो भी ख़त्म हो जाएगा आपका एक्साइटमेंट। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर एक। प्रश्न नंबर एक है, निबंध के जन्मदाता कौन है? तो निबंध के जन्म जन्मदाता जो थे वो मानते थे। डिटेल मैं नहीं बताऊंगी, सीधा सीधा सिर्फ आंसर बताऊंगी, क्योंकि डिटेल बताऊंगी तो बहुत आपकी लेंदी वीडियो चली जाएगी। चलिए देखते हैं सीधे सीधे आंसर क्वेश्चंस के। दूसरा का है आपका, निम्न में से किस गद्य विधा को द्वितीय विश्व युद्ध की उपज कहा गया है? जो दो, ये जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उस वक्त जो गद्य विधा की उपज हुई थी वह हुई थी रिपोर्ताज। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, किस गद्य विधा के मूल में व्यक्ति की भ्रमणशील प्रवृत्ति ध्वनित होती है? तो तीसरे का आपका उत्तर जाएगा सी, यात्रा वृत्तांत में। देखिए किस गद्य विधा में व्यक्ति की भ्रमणशील, यानी कि मैं थोड़ा सा समझा भी देती हूँ, भ्रमणशील यानी कि घूमना, तो किससे होता है? यात्रा वृत्तांत से होता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, भाषा का वह रूप जिसे पूरे क्षेत्र में शुद्ध और आदर्श माना जाता है उसे क्या कहते हैं? तो जो पूरे प्रदेश क्षेत्र में शुद्ध आदर्श माना जाएगा वह मानक भाषा होगी। चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर पाँच पर आते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, पाश्चात्य विचारकों के अनुसार नाटक के कितने तत्व हैं?
तो जो नाटक के तत्व हैं, पाश्चात्य विचारकों के अनुसार पूछा था यहाँ पर तो ये नाटक के तत्व इनके अनुसार छः हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, नाटक के कथानक में कितनी कार्य अवस्थाएँ होती हैं? तो जो नाटक में कार्य अवस्थाएँ होती हैं, वह होती हैं पाँच। कितने प्रश्न सही जा रहे हैं? बिल्कुल राइट टिक करना आपने और देखना कितने नंबर आए। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना भी कि हाईएस्ट किसके नंबर जा रहे हैं। नाटक किस प्रकार का काव्य है? तो नाटक आप जो है स्टेज पे देखते हैं तो उसको आप देखते भी और सुनते भी हो तो ये दृश्य और श्रव्य दोनों ही हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, किस विधा में संकलन त्रय का निर्वाह अनिवार्य रूप से किया जाता है? तो आठवें का आपका जाएगा सी, ये वाला संकलन त्रय वाला क्वेश्चन आपका लास्ट ईयर भी बना था। जब मैंने आपको तैयारी कराई थी तो मैंने कहा था कि कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपके रिपीट भी हो सकते हैं। तो ये क्वेश्चन लास्ट ईयर भी बना था, लेकिन दूसरे तरीके से पूछा गया था। और मैंने ये लास्ट वीडियो जो रात डाली थी, उसमें भी यहाँ पर मैंने ये क्वेश्चन आपका कराया था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। उपन्यास के रचना तत्वों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर उपन्यास के तत्व पूछे गए हैं, कितने हैं? तो आपका नाइन का उत्तर हो जाएगा डी, छः तत्व होते हैं उपन्यास के। और दोस्तों ये प्रश्न ये नहीं कि आपके फ़र्स्ट ईयर में ही या काम आएँगे, इस तरह के प्रश्न आपके तीनों सालों में ही चलेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मीडिया में किस प्रकार की भाषा का प्रयोग होता है? तो दसवें का आपका उत्तर जाएगा बी, संचार भाषा। ठीक है, मीडिया में क्या चलती है? संचार भाषा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस प्रकार की भाषा में अलंकार, प्रतीक और बिंब का प्रयोग होता है? तो बिंब, अलंकार, प्रतीक, इनका प्रयोग आप सर्जनात्मक भाषा में करते हो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राजभाषा का स्तर प्रदान किया गया? ये प्रश्न कई बार मैंने आपको जब तैयारी कराई थी एग्जाम की तो कई बार कराया था, तो 343 के अंतर्गत। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि हिंदी के प्रयोग के बारे में राष्ट्रपति एक आयोग बनाएँगे? तो बहुत अच्छा प्रश्न है आपका, चलिए चेक कर लीजिए इसकी डिटेल। ये है 344। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न पर। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ? वीडियो में कई बार कराया था ये प्रश्न और आपका सही जाना चाहिए था, तो 14 का आपका होगा बी, नाइन हंड्रेड नाइनटीन फिफ्टी फाइव में। ठीक है, 1955 में प्रथम राजभाषा आयोग का गठन हुआ था। ये प्रश्न तो कई बार कई बार हर वीडियो में कराया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन मध्यकालीन आर्य भाषा के रूप में जानी जाती है? ये प्रश्न भी कई बार हुआ है आपका। तो मध्यकालीन जो भाषाएँ हैं वो सारी अपभ्रंश भी, पाली भी और प्राकृत भी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, संस्कृत के मानक शब्दों से भिन्न संस्कारच्युत और भ्रष्ट शब्दों को क्या कहा गया है? तो इसको कहा गया अपभ्रंश। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली का संबंध किस अपभ्रंश से? बहुत इजी प्रश्न है, इससे इजी और क्या हो सकता है? तो शौरसेनी अपभ्रंश से है ना।
चलिए आगे चलते हैं। अगला है, डिंगल भाषा कहाँ प्रचलन में थी? इसमें पूछा गया कहाँ प्रचलन में थी, तो डिंगल जो थी किसका मेल है? आपको पता ही है कि डिंगल जो बनी थी वो अपभ्रंश और राजस्थानी से मिलकर बनी थी, तो राजस्थान में ही होगी ना। चलिए पिंगल को देख लीजिए, पिंगल भाषा का संबंध किससे है? किससे है? आपको मैंने बताया था कि अपभ्रंश और ब्रज भाषा से मिलकर पिंगल बनी है। बहुत अच्छे से डिंगल पिंगल मैंने आपको समझाया था और मैंने कहा था कि यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपका प्रश्न बनेगा, तो बना है देखिए। लेकिन प्रश्न मैंने कहा था किसी भी रूप में आपके सामने आ सकता है, आपको सिर्फ उसकी जानकारी होनी चाहिए कि इसका आंसर कैसे देना है। अगला है, हिंद में किस प्रत्यय के योग से हिंदी शब्द बना है? ये प्रश्न भी आपको मैंने कराया है। तो यहाँ पर जो हिंदी शब्द हो जाएगा वह बनेगा हिंदिक। अब आपको प्रत्यय अगर आपने पढ़े हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जब बड़ी ई छोटी ई लगती है तो वैसे ही यहाँ पर प्रत्यय शो होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ट्वेंटी वन पे आ गए हम। मैं उपन्यास मैं उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र समझता हूँ, तो यह कथन किसने कहा? मैं उपन्यास को मानव चरित्र का ही चरित्र समझता हूँ, चित्र समझता हूँ, तो यह कथन कहा था प्रेमचंद जी ने। बहुत अच्छा कथन है ये। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। चंद्रगुप्त नाटक के लेखक का नाम बताना है। जो चंद्रगुप्त नाटक के लेखक हैं प्रसाद। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, एकांकी में कितने अंक होते हैं? ये आपको मैं कहीं बताया था कि एकांकी एक ही बार में होता है और नाटक उपन्यास में कई सारे आपके हो सकते हैं, तो आपका एक अंक इसमें आ जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास का तत्व नहीं है? ध्यान से देखें, नहीं पूछा गया था यहाँ पर। तो कथानक, पात्र चरिचित्रण, संवाद, लेकिन दृश्य संकेत नहीं है। उपन्यास को सिर्फ आप पढ़ते हो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न आते हैं ट्वेंटी फाइव, आधे पर हम आ गए। अब तक कितने आपके सही गए हैं? बिल्कुल ईमानदारी से टिक करना अपने आंसर, ठीक है। यहाँ ईमानदारी से नहीं करोगे तो फिर यूनिवर्सिटी से जो नंबर आएंगे वो तो आपको एक्सेप्ट करने पड़ेंगे ही, लेकिन यहीं पर आप अगर सोच लोगे कि आपके इतने नंबर आए हैं तो बहुत अच्छा है। सच्चाई को जितनी जल्दी स्वीकार कर लें उतना ही अच्छा रहता है। जब कोई रचनाकार यात्रा का वर्णन करता है तब उसे क्या कहते हैं? प्रश्न दोबारा यात्रा से बन चुका है, ऊपर भी बना था और दोबारा बन चुका है, तो उसको यात्रा वृत्तांत कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ट्वेंटी सिक्स पर आ चुके हैं हम। संस्कृत सही क्रम आपको छांटना है भाषा से संबंधित, और ये प्रश्न भी आपको मैंने कराया था। तो सबसे पहले संस्कृत है, फिर उसके बाद पाली है, फिर प्राकृत है, फिर अपभ्रंश है। चलिए अगले चलते हैं प्रश्न पर। देवनागरी में बारह खड़ी किसने चलाई?
देवनागरी में बारह खड़ी किसने चलाई? तिलक, विनोबा भावे, आचार्य नरेंद्र देव, काका कालेलकर। तो ये काका कालेलकर ने चलाई थी। ये प्रश्न में जो मेरी पहली की वीडियो थी आपके उस पर प्लेलिस्ट में, तो वहाँ पर ये प्रश्न मैंने कराया था। अभी फ़िलहाल की वीडियो में तो नहीं था ये प्रश्न, लेकिन पहले वाली वीडियो में था प्रश्न आपके। जायसी ने पद्मावत की रचना किस भाषा में की थी? बिल्कुल ये जस्ट अभी दो दिन पहले ही आपको कराया था। यहाँ थोड़ा मिस्टेक भी हुई थी तो मैंने उसमें सही भी किया था। तो ट्वेंटी एट का आपका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, अवधी भाषा में की गई है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न ट्वेंटी एट, हाँ ऊपर जाएगा, ट्वेंटी नाइन यहाँ पर है। सूरदास ने किस भाषा में काव्य रचना की? ये मैंने रात के वीडियो में ही आपको बताया था कि सूरदास जी की रचना जो है वो ब्रज भाषा में है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हिंदी भारत में कहाँ बोली जाती है? हिंदी भारत के बाहर कहाँ बोली जाती है? के बाहर पूछा है। तो हिंदी भारत के बाहर ये जो तीनों देश हैं सभी जगह बोली जाती है, उपरोक्त सभी में ही बोली जाती है, मॉरिशस में भी, फिजी में भी और सूरीनाम में भी। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? बहुत इजी प्रश्न है, एकदम आँख बंद करके आपने लगाया होगा, देवनागरी है। अगला प्रश्न है, देवनागरी लिपि का प्रयोग किस भाषा में नहीं होता है? रात ही ये सारा बताया था कि पांच भाषाओं में देवनागरी लिपि का प्रयोग होता है। तो अगर आपने वीडियो ध्यान से देखी होगी तो आंसर सही जाना चाहिए। तो इन्होंने पूछा कि नहीं होता है तो तमिल में नहीं होता, बाकी तीन और दो भी मैंने आपको और बताई थी, पाँच में आपको मैंने बताया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित इसमें कौन सी लिपि विदेशी है? बिल्कुल अच्छे से आपको पता होना चाहिए, देवनागरी, ब्राह्मी लिपि ये सब हमारी हैं भारतीय, और रोमन लिपि विदेशी है। बहुत ही मतलब इजी प्रश्न, यहीं के यही प्रश्न है, यहीं के यही आंसर है। तभी अगर आपने गलती की है तो बहुत बड़ी गलती की है ना। आप जो है देख लीजिए आगे, आदर्श लिपि का कौन सा गुण है? आदर्श लिपि का गुण होता है एक वर्ण से कौन सा, आपका थर्टी फोर में अगर आपने लगाया है ए, तो एक वर्ण से एक ही ध्वनि संकेतित, ठीक है, ये इसका गुण होता है। अगला प्रश्न, देवनागरी, अब ये जो आपको लिपि लिपि के मैंने आपको रात पूरा का पूरा चार्ट दिया था और वहाँ पर इसका आंसर था, और मैंने कहा था इसको पढ़ लीजिए। मैंने पूरे के पूरे चार्ट आपको दिए थे कि इनको पढ़िए, इनको ध्यान से देखिए। कई कई बार मैंने आपको कहा प्रश्न वहीं से बने हैं आपके सारे। अगला प्रश्न देख लीजिए, देवनागरी लिपि के बारे में असत्य चुनना है। तो देवनागरी लिपि के बारे में असत्य क्या है? सीधा सीधा पता चल रहा है कि विदेशी लिपि, आपको पता है कि ये विदेशी लिपि नहीं है, इनको तो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं थी आपको, सीधा सीधा आप आंसर यहाँ पर लगा देते कि इसमें जो है असत्य कथन विदेशी लिपि है, है ही नहीं है।
चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न थर्टी सिक्स, डॉक्टर देवनागरी लिपि में लिप्तियारण किस प्रकार होगा? कैसे लिखते हैं डॉक्टर? सभी को आता है, ऐसे लिखते हैं। अगला प्रश्न है आपका फॉर्म का देवनागरी लिपितीकरण क्या होगा? तो इसका फॉर्म होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी प्रदेश में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो थर्टी एट का वैसे बी है, लेकिन इसमें थोड़ा डाउट है, लेकिन आप इसको कर लीजिए। बी इसका नाइन्टी परसेंट सही है, लेकिन थोड़ा इसमें डाउटफुल है, तो बताएंगे आपको इसका आंसर। चलिए अगले देखते हैं, निम्न में से राष्ट्रभाषा की विशेषता कौन सी है? तो राष्ट्र के बहुसंख्यक जानने जानते हो, ये प्रश्न भी आपका वीडियो में कराया था, जो कल डाली थी उससे पहले वीडियो में था, और ये प्रश्न आपका लास्ट ईयर भी बना था। लास्ट ईयर में ये प्रश्न जो बना था आपका एज ए इट नहीं था, थोड़ा चेंज करके आया था, और मैंने जो वीडियो बनाई थी वहाँ पर मैंने समझाया भी था कि प्रश्न बदलेगा और ये आ भी सकता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस भाषा को हिंदी की माँ कहा जाता है? सभी को पता है संस्कृत सभी भाषाओं की आदि जननी कही जाती है, तो ये माँ हो गई हिंदी की। आदि जननी क्या होती है? जिस जन्म देती है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, हिंदी में कौन सा कहानी का तत्व नहीं है? कौन सा कहानी का तत्व नहीं है? कथानक भी होता है, चरिचित्रण भी होते हैं, देशकाल और वातावरण भी होते हैं, तो इसका मतलब उपरोक्त सभी हैं कहानी के तत्व। अगले प्रश्न पे चलते हैं, पूस की रात, देखिए झबरा कुत्ता वाला आ गया ना फिर से, झबरा कुत्ता था, उसके मैंने पात्र भी कराए पूस की रात के, तो प्रेमचंद जी इसके लेखक हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं, जब कोई कुत्ता, जब कोई व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में घटने वाली घटनाओं को लिपिबद्ध करता है तो उसे क्या कहते हैं? जब कोई व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में, ठीक है, उपन्यास, डायरी, रेखाचित्र, जीवनी, तो दैनिक जीवन में आप क्या लिखते हैं? डायरी लिखते हैं ना, सीधा सीधा आंसर पता चल रहा है। अगला प्रश्न है, डायरी लेखन में कौन सा तत्व होना चाहिए? अब डायरी लेखन में दूसरा प्रश्न बन चुका है, तो क्या होता है डायरी जब आप लिखते हो तो उसमें आपकी जो आत्मा की अनुभूति है वो आप लिखते हो, उसमें आप सत्य लिखते हो और अपना अपना निरीक्षण करते हो, आत्मनिरीक्षण तो करते हो उसमें, तब आप उसको लिखते हो, तो उपरोक्त सभी तत्व होते हैं। तो थोड़ा सा अगर आप अपनी सेंस भी लगाते प्रश्नों में तो बहुत अच्छे प्रश्न जाते आपके। इसमें याद करने वाली कुछ ऐसी बात थी ही नहीं इन प्रश्नों में, सीधा सीधा कुछ कॉमन सेंस की बात इसमें थी, तो आप इनको बिना पढ़े भी अगर आप गए हो तो प्रश्न आपके सही जाने चाहिए। कुछ ऐसे हैं जो पढ़कर ही जाएंगे, ठीक है। शब्द रेखाओं के द्वारा किसी विषय का सजीव चित्र प्रस्तुत करने को क्या कहते हैं? अब देखिए शब्द रेखाओं के द्वारा तो क्या होगा, रेखा चित्र हो जाएगा, सजीव किसी विषय का, है ना। चलिए आगे चलते हैं, पत्रकारिता के क्षेत्र में महत्वपूर्ण विधा क्या है? क्या है पत्रकारिता के क्षेत्र में महत्वपूर्ण विधा? ये है साक्षात्कार। जब आप इस क्षेत्र में उतरते हैं तो आप साक्षात्कार लेते हैं। अगला प्रश्न है, अभिनेता किस विधा का अभिन्न अंग है? बिल्कुल अच्छे से मैंने समझाया था, तो नाटक में आप अभिनय कर सकते हो ना, निबंध में नहीं, साक्षात्कार में नहीं, आत्मकथा में नहीं, तो नाटक इसका अभिन्न अंग है।
अगला प्रश्न आपका 48 पर हम आ चुके हैं। प्रश्न मुझे लगता है बच्चों के सही गए होंगे अगर वीडियो अच्छे से देखी है तो। निम्नलिखित में से देवनागरी लिपि का दोष कौन सा है? पूरा चार्ट समझाया था, अब लगा दीजिए इसका आंसर, बिल्कुल सही जाना चाहिए सबका। तो 48 का अगर आपने लगाया है डी तो बहुत अच्छे, बहुत से अक्षर एक से अधिक ढंग से लिखे जाते हैं, ये इसका दोष है। और जो चार्ट था वहाँ पर दोष भी थे, गुण भी थे, सब कुछ था। अगला प्रश्न है 49, वर्तमान में हिंदी समाचारों की भाषा क्या है? अब ये प्रश्न देखो घूम कर आ गया, लेकिन ये प्रश्न मैंने दूसरे तरीके से आपको वीडियो में कराया था। तो ये हो गई आपकी खड़ी बोली, और ये लास्ट ईयर भी प्रश्न बना था, अगले गलत अलग तरीके से आपका बना था, वहाँ भी इसका आंसर खड़ी बोली ही था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। पहाड़ी भाषा के अंतर्गत किस भाषा को शामिल किया जाता है? तो ये आपको बहुत अच्छे से समझाया गया था कि गढ़वाली भी है, कुमाऊनी भी है, नेपाल भी है, इसका मतलब उपरोक्त सभी हैं। तो इस प्रकार से आपके 50 क्वेश्चंस के आंसर दे दिए गए हैं। अगर आपको लगता है इसमें कोई भी आंसर, अगर आपको लगता है कि ये आंसर होना चाहिए और मैंने वो सही नहीं बताया, वैसे मैंने पूरा अच्छे से सर्च करके आपके लिए आंसर लेकर आई हूँ, लेकिन गलती सभी करते हैं, मनुष्य की प्रवृत्ति है, तो हो सकता है मैंने कोई गलत बताया हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, उसका करेक्शन किया जाएगा। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर कीजिए। जो student B A B A first year के स्टूडेंट हैं एस डी एस यू से, तो उन तक भी ये जो सोल्यूशन पहुँचे। और मुझे लगता है कि प्रश्न मैंने सारे ही सही कराए हैं, फिर भी आपको लगता है कि इसमें डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और लाइक एंड शेयर तो ज़रूर करें, जिससे ये कंटेंट, ये पेपर का सोल्यूशन सभी स्टूडेंट तक पहुँचे और वो भी अपने नंबर जोड़ सकें कि उनके नंबर कितने आए हैं। चलिए ठीक है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो करते रहिए और लाइक लाइक एंड शेयर करते रहिए, क्योंकि आप आज फर्स्ट ईयर में हो, कल सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर तक हमारा साथ रहेगा। आपके जब अब शायद आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी एग्ज़ाम के बाद, तो आपको जितने भी यूनिट वाइज आपके नोट्स हैं और आपके लेक्चर हैं वो मैं प्रोवाइड कराऊंगी यूट्यूब पर, ठीक है। तो आप बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और लाइक एंड शेयर करते रहिए।